नमस्कार, मैं गुंजन शर्मा और आप देख रहे हैं uvindianews. दो साल बाद दिल्ली में आज फिर लौट रही है रामलीला। कोरोना वायरस के प्रकोप से दो साल तक दिल्ली में रामलीला नहीं हो पाई थी, लेकिन navratri दो हज़ार बाईस के पहले दिन के शुभ अवसर पर एक बार फिर से त्रेता युग की रामायण की कहानी को लेकर कलाकार रामलीला का आयोजन करने जा रहे हैं। आज दिल्ली में जगह-जगह रामलीला का भव्य आयोजन किया जाएगा। इसको लेकर सभी कमेटियों ने अपनी-अपनी तैयारियां शुरू कर दी। वहीं कमेटियां इस बार एक बड़ा फैसला लेने जा रही हैं कि वे इस बार रामलीला के मंच से आजादी के अमृत महोत्सव की भी झलक दिखाएंगे। रामलीला को देखने के लिए लोगों में काफी उत्साह का माहौल है, क्योंकि पूरे दो साल के बाद रामलीला दिल्ली में लौट रही है। बताया जा रहा है कि दिल्ली में छोटी बड़ी कुल मिलाकर पाँच सौ के लगभग रामलीला होगी। रामलीला के बड़े-बड़े पंडाल और मंच सज चुके हैं। इन मंच के जरिए सभी कलाकार आपको त्रेता युग की रामायण की झलक दिखाएंगे। वहीं दिल्ली में बड़े-बड़े मंच लग चुके हैं। वहीं कुछ मंचों को अयोध्या में बन रहे भव्य राम मंदिर का रूप दिया जा रहा है, जो लोगों को काफी ज्यादा पसंद भी आ रहा है। इसके अलावा दर्शकों के मनोरंजन और खाने पीने की व्यवस्था के लिए रामलीला कमेटियों ने मेलों का भी आयोजन कराया है। इस बार कमेटियों ने दर्शकों को टीवी के तरह रामायण दिखाने की कोशिश की है, जिसमें कई विशेष तकनीकों का प्रयोग किया है, जैसे हनुमान जी का आकाश में उड़ना, तलवारों से चिंगारी निकलना, कंप्यूटराइज लाइट व साउंड का पूरा इंतजाम किया गया है। वहीं दिल्ली की लवकुश रामलीला कमेटी में केंद्र के कई मंत्रियों ने आने की भी खबर है। कमेटी के अध्यक्ष अर्जुन कुमार ने बताया कि उनकी रामलीला के दौरान कई केंद्रीय मंत्रियों, ऋषि मुनियों का रोल निभाएंगे। इसके अलावा केवट का रोल भाजपा सांसद मनोज तिवारी करते दिखाई देंगे। तो दिलचस्प अब की बार ये होगा कि कैसे बनती है रामलीला। तो देखिए इस।